तो wealth sky की न्यू इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम Nifty and bank Nifty option chain के बारे में, उसको समझने की कोशिश करेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे कि आज का एक अच्छा मोमेंट होने के बाद सेकंड हाफ में जो निफ्टी में एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है, तो क्या ये एक इंडिकेशन है ब्रेकआउट फेलियर के या फिर दोबारा से निफ्टी 18,040 के ऊपर जाके कामकाज करेगा, और कौन से ऐसे लेवल हैं जिन पे आपको एग्रेसिव ट्रेडिंग करनी है, कल आपको किस चीज़ का ध्यान रखना है, ये सारे पॉइंट हम यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मैं आ गया हूँ ऑप्शन चेन डाटा पे और समझते हैं यहाँ पे कि अब निफ्टी के लिए कैसा पाथ बनेगा और कहाँ पे निफ्टी जाने की कोशिश करेगा, bank Nifty के लिए कैसा मूवमेंट रहेगा, इनको हम समझने की कोशिश करेंगे। तो लेकिन सबसे पहले देखो मार्केट एट सबसे पहले देखो मार्केट एट 11 में मैंने आपको क्या चीज़ बताई थी। मार्केट एट 11 में मैंने आपको दो पॉइंट बताए थे कि अगर मार्केट यहाँ से साइडवेज चला जाता है और सेकेंड हाफ में 18,000 को ब्रेक करता है तो चांसेस वेरी हाई कि ये एक ट्रेंडिंग हो जाएगा और फिर 18,100 तक निफ्टी जा सकता है। बट इसने इमीडिएटली बेसिस में थोड़ी देर बाद ही इसने करीब कह सकते हैं कि 11 बजे के आसपास ही 18,000 को ब्रेक कर दिया था और उसके ऊपर फिर आपको देख रहे हो कंटिन्यूसली इसको सस्टेन करने में प्रॉब्लम आई और सेकंड हाफ में आप देख सकते हो इसमें कंटिन्यूसली 1:30 बजे के बाद प्रॉफिट बुकिंग रही और लो बनाया इसने 17,931 का। अब यहाँ पे क्या होगा, देखो अब अगर डे चार्ट पे देखते हो आप तो ये कैंडल ऊपर से आपको थोड़ी सी दिख रही है कि यहाँ पे ऊपर से एक प्रॉफिट बुकिंग आई है और हम ऑलमोस्ट उस लेवल पर क्लोज हुए हैं जो हमारा ब्रेकआउट लेवल था, ठीक है। अब आपको एक चीज़ पे नज़र रखनी है कि इस लो के नीचे अगर आप ट्रेड करना स्टार्ट करते हो, यानी 17,931 के नीचे आप ट्रेड करना स्टार्ट करते हो तो फिर एक काफ़ी अच्छी वीकनेस भी आ सकती है, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। और अगर आज के लो के नीचे अगर आप निकलते हो तो आप एग्रेसिवली 150 से 200 पॉइंट की गिरावट देख सकते हो। इसको हम नॉर्मली ब्रेकआउट फेलियर भी बोलते हैं। कभी-कभी मार्केट क्या करता है कि ब्रेकआउट करने की कोशिश करता है और फिर एक दो दिन बाद नीचे गिर जाता है because of breakout failure. Breakout failure कब होता है, देखो सिंपल सी चीज़ ये है, let us suppose यहाँ पे आपको एक ब्रेकआउट मिल रहा था, ठीक है, ये ब्रेकआउट मिल रहा था आपको, आपने यहाँ पे एक लॉन्ग पोजीशन क्रिएट कर दी। ये जो लॉन्ग पोजीशन क्रिएट हुई है इसका स्टॉप लॉस जो मैक्सिमम लोगों का है वो ये है, यानी ये जो डे लो आज का बना है अगर ये ब्रेकआउट हुआ है तो जाहिर सी बात है इस लेवल के नीचे निफ्टी को नहीं जाना चाहिए, ठीक है। इस ब्रेकआउट के लिए ये स्टॉप लॉस लेके बहुत लोग फ्यूचर लॉन्ग करके गए होंगे, ठीक है। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ आपको अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो जाहिर सी बात है उनके स्टॉप लॉस ट्रिगर होंगे और स्टॉप लॉस ट्रिगर होंगे तो उसका इम्पैक्ट यहाँ पे क्या पड़ेगा मार्केट पे, तेज़ी से मार्केट नीचे आ सकता है। तो अगर आप इस लो के नीचे ट्रेड करते हो, 17,850 को 40 को ब्रेक करते हो, तो आपके लिए सीधा सीधा जो टारगेट है वो आप मान के चलो 17,700 का टारगेट आपके लिए बन के आएगा, यानी करीब करीब मान के चलो 150 पॉइंट की गिरावट आपको देखने को मिल सकती है। जब भी ये लेवल ब्रेक हो, मैं ये नहीं बोल रहा ये लेवल कल ब्रेक हो जाएगा, जब भी ये लेवल ब्रेक हो इस लेवल के नीचे आप एक बार शॉर्ट प्लान कर सकते हो, ये चीज़ ध्यान रखिए। लॉन्ग अगर आपको अब करना है तो आप इस हाई के निकलने के बाद ही लॉन्ग करिएगा, अदरवाइज आप ट्रैप हो जाओगे। क्योंकि 18,000 एक साइकोलॉजिकल लेवल था, 18,000 बुल भी चाहते थे कि 18,000 आए और बियर्स भी चाहेंगे कि 18,000 पे उनको शॉर्ट करने का मौका मिले। तो इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि अब आपको जो ट्रेडिंग करनी है एक दो दिन बहुत ही ज़्यादा संभल के करनी है, क्योंकि यहाँ पे दो चांसेस बन सकते हैं, या तो ये दोबारा से ऊपर की तरफ जाएगा, ब्रेकआउट को सक्सेसफुल करेगा, या फिर ये नीचे की तरफ जाएगा जो कि ब्रेकआउट को फेलियर भी करेगा। तो इसीलिए आपको थोड़ा सा यहाँ पे अब निफ्टी पे थोड़ा सा सावधानी ज़रूर रखनी चाहिए। यहाँ पे ये चीज़ मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो आप नज़र रखिएगा कि ये जब भी हाई ब्रेक कर रहा है तो आप लॉन्ग कर सकते हो, हाई के ऊपर टिक रहा है आप लॉन्ग करिए, टारगेट आपका 18,200 तक आपको मिल सकता है। और अगर ये नहीं ब्रेक कर रहा है इसको तो फिर ये डेफिनेटली नीचे एक डिप लगा सकता है, करीब करीब 200 से 250 पॉइंट की गिरावट आपको एक दो दिन ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिल सकती है। ये ब्रेकआउट फेलियर का कंफर्मेशन मिल जाएगा आज का लो ब्रेक होने पे, तो इस लेवल पे ज़रूर नज़र रखिए। यानी ये जो ट्रेंड लाइन आई है, डाउनवर्ड ट्रेंड लाइन जो थी जिसको ब्रेक करके निफ्टी ऊपर गया था, अगर इसके नीचे गए तो आपको एक अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल सकती है, 17,600 तक भी निफ्टी जा सकता है। ओके, अब बात करते हैं बैंक निफ्टी की। तो देखो जो पैटर्न मैंने आपको निफ्टी के अंदर बताया था वही चीज़ मैंने आपको बैंक निफ्टी के अंदर भी बताई थी। तो बैंक निफ्टी ने पूरा एज it is उस चीज़ को फॉलो किया। आप देख सकते हो कि ये हमने करीब इस लेवल पे वीडियो बनाया था। मैंने आपको क्या बताया था कि ये हाई अब मार्केट यहाँ से साइडवेज चला जाए और सेकंड हाफ में इस हाई को ब्रेक करेगा। अगर ये सेकंड हाफ में इस हाई को ब्रेक करता है तो एक अच्छा मोमेंटम आपको देखने को मिलेगा। तो इसने सेकंड हाफ में ये आप देख सकते हो एक बजे इसने ब्रेक किया और ऑलमोस्ट यहाँ से अड़तीस हज़ार दो सौ सत्तर के लेवल से इसने जो हाई बनाया वो अड़तीस हज़ार चार सौ इक्यानवे का आपको हाई देखने को मिला। मेरा जो टारगेट था वो करीब यही था अड़तीस हज़ार चार सौ का, बट उसने उसके बाद भी करीब एक्स्ट्रा सौ पॉइंट का मूवमेंट यहाँ पे बैंक निफ्टी ने दिखाया है। तो बैंक निफ्टी के लिए अगर देखा जाए तो ओवरऑल पूरे इस वीक के टारगेट अचीव होते हुए दिखाई दे रहे हैं। अड़तीस हज़ार पाँच सौ का टारगेट था, अब अड़तीस हज़ार पाँच सौ निकलेगा तभी यहाँ पे फर्दर लॉन्ग बनेगा, नहीं तो सेम चीज़ है कि ये एक कंसोलिडेशन कर सकता है या फिर थोड़ी सी वॉलेटिलिटी दिखा सकता है ऊपर नीचे ऊपर नीचे की। तो आप उस चीज़ के लिए थोड़ा सा प्रिपेयर रहिएगा। आपका जो एक कह सकते हैं एक अच्छा दिन जो ट्रेंडिंग वाला दिन था जिसमें आप एक अच्छा पैसा कमा सकते थे वो आज ही का था। एक ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट के ऊपर एक मोमेंटम बना, मोमेंटम पे आपने पैसा कमा लिया। अब आपको कल से अपनी जो क्वांटिटी है वो थोड़ी सी लिमिट में रखनी चाहिए और थोड़ा सा आपको ध्यान से काम करना चाहिए। आज का दिन थोड़ा सा कम ध्यान से काम करने वाला था क्योंकि मार्केट ऊपर मूव कर रहा था, आपने लॉन्ग किया, लॉन्ग करने के बाद आपने एक प्रॉफिट कमा लिया। बट कल ऐसा नहीं होगा। कल अगर ऐसा होता है, वैसे चांसेस बहुत कम है, कल हो सकता है साइडवेज ही मार्केट देखने को मिले। अगर होता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं होता है तो यहाँ पे ये रेंज ही है जिस रेंज के अंदर निफ्टी कामकाज कर सकता है। अठारह हज़ार चालीस से लेके आपको नीचे सत्रह हज़ार आठ सौ पचास तक का आप मान के चल सकते हो। पचास ब्रेक होता है तो फिर यहाँ पे शॉर्ट भी क्रिएट किया जा सकता है। इस चीज़ को आप यहाँ पे समझ लीजिए। ऑप्शन चेन में भी अगर देखा जाए तो यहाँ पे देखो क्या हुआ है, अठारह हज़ार की पुट पे आप देख रहे हो यहाँ पे ऑलमोस्ट फोर्टी टू लाख का ओपन इंटरेस्ट था, बट because of eighteen thousand के नीचे की क्लोजिंग आई है तो सिर्फ कितना ओपन इंटरेस्ट रह गया है, सिर्फ पच्चीस लाख का ओपन इंटरेस्ट रह गया। यानी जिन लोगों ने पुट सेल करी थी अपना प्रॉफिट बुक करके गए हैं एंड में, क्योंकि उनको क्या है इस चीज़ का डाउट है कि मार्केट अठारह हज़ार के ऊपर सस्टेन नहीं कर पाया, नीचे क्लोज दे रहा है, तो यहाँ से हो सकता है ये दोबारा से नीचे की तरफ चला जाए, समझ रहे हैं आप, दोबारा से ये सत्रह हज़ार छः सौ पाँच सौ के लेवल तक चला जाए, तो इसीलिए वो रिस्क नहीं लिया है उन्होंने, अपना प्रॉफिट बुक करके गए हैं। तो ये चीज़ क्लियरली ऑप्शन चेन डाटा में भी दिख रही है, इसीलिए मैं आपको यहाँ पे बोल रहा हूँ। सत्रह हज़ार नौ सौ की बात करें तो सत्रह नौ सौ की पुट पे तीस लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, कॉल पे पंद्रह लाख का ओपन इंटरेस्ट है। तो सत्रह नौ सौ अभी कह सकते हैं मार्केट डिफेंड कर सकता है, सत्रह नौ सौ के नीचे जाएगा तो फर्दर वीकनेस यहाँ पे आती हुई दिखाई देगी। ग्लोबल मार्केट की बात करें तो एक बार डाउ फ्यूचर देख लेते हैं, एक सौ बाईस पर नीचे कामकाज कर रहा है, तो कोई ज़्यादा इसमें टेंशन लेने वाली बात नहीं है। क्लोजिंग कैसी आएगी वो चीज़ डिपेंड करेगी, क्योंकि यूएस में कुछ इंपॉर्टेंट डाटास आ रहे हैं, जैसे जॉब डाटा आ रहा है, इन्फ्लेशन डाटा आ रहा है, तो इनकी वजह से डाउ थोड़ा सा दोबारा से वॉलेटाइल हो रहा है। तो आप ज़रूर नज़र रखिएगा इन सारे लेवल्स पे, और ये लेवल्स आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगले आने वाले दो से तीन ट्रेडिंग सेशन में। तो कौन कौन से लेवल्स हैं वो मैं आपको दोबारा से बता देता हूँ। सत्रह हज़ार आठ सौ चालीस इसके नीचे निफ्टी जाता है, डेफिनेटली शॉर्ट करिए। बैंक निफ्टी के लिए लेवल जो है वो यही है आपका अड़तीस हज़ार एक सौ बीस, इसके नीचे जाता है, शॉर्ट करिए, टारगेट होगा वही सैंतीस आठ सौ, सैंतीस सात सौ का लेवल। ये चीज़ आप यहाँ पे क्लियरली समझ लीजिए। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय।